Hello students, welcome to learning chemistry with SK Verma. Students, आज के इस stereochemistry के वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक का डिस्कशन करने जा रहे हैं और जो है how to represent a molecule on paper. मतलब जो भी मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनसे हम लोग डील करते हैं Chemistry में, वो सब three dimensional स्ट्रक्चर होती है और उन्हें हम रिप्रेजेंट करते हैं two dimensional paper पर। अब यदि three dimensional molecules को two dimensional paper पे हमें सही से रिप्रेजेंट करना नहीं आता, सही से बनाना या ड्रॉ करना नहीं आता, तो हम Chemistry या फिर यो कहें ऑर्गेनिक Chemistry नहीं सीख सकते, क्योंकि ऑर्गेनिक Chemistry में most of properties, reaction mechanism हो चाहे अदर केमिकल प्रॉपर्टीज हो, वो सारी की सारी मॉलिक्यूल की three dimensional स्ट्रक्चर या फिर स्पेस में उसके ओरिएंटेशन या कॉन्फॉर्मेशन पे डिपेंड करती है। तो इसलिए three dimensional molecules को हमें paper two dimensional paper पर रिप्रेजेंट करना अच्छी तरह से आना चाहिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोज को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जो three dimensional molecules हैं उन्हें two dimensional paper पर रिप्रेजेंट करना हमें आना चाहिए, सही से करेक्टली रिप्रेजेंट करना हमें आना चाहिए, क्योंकि यह stereochemistry या फिर ऑर्गेनिक Chemistry के ज़्यादातर कॉन्सेप्ट सीखने के लिए बहुत ज़रूरी है। ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को या फिर three dimensional molecules को two dimensional paper पर रिप्रेजेंट करने के कुल चार तरीके यहाँ पर दिए हुए हैं। सबसे पहला है perspective projection, Fischer projection, sawhorse projection और Newman projection. तो ये चार मेथड्स यहाँ पर दिए हुए हैं, इन इनको हम लोग इस आज के इस वीडियो में देखेंगे और किस तरह से थ्री डी मॉलिक्यूल को two dimensional paper पर रिप्रेजेंट करते हैं ये हम लोग सीखेंगे। तो ये चारों के चारों रिप्रेजेंटेशन के मेथड आपके सामने है। सबसे पहला है flying wedge projection. Flying wedge projection को हम लोग perspective projection या फिर वेज डैश प्रोजेक्शन भी बोलते हैं। उसके बाद है Fischer projection, जिसमें टेट्राहेड्रल कार्बन को एक क्रॉस की फॉर्म में दिखाया जाता है और यह stereochemistry में काफी ज्यादा यूज होता है। इसके बाद में है sawhorse projection. Sawhorse projection में देखिए कार्बन कार्बन बॉन्ड को हम इस तरह से देखते हैं या फिर ऐसे एंगल से देखते हैं जिससे हमें ये दोनों कार्बन अच्छी तरह से दिखते रहें और इनके जो सब्स्टिट्यूएंट हैं वो भी हमें अच्छी तरह से दिखते रहें। तो इस तरह के प्रोजेक्शन को हम लोग बोलते हैं, इस तरह से ड्रॉ करते हैं मॉलिक्यूल को, उसे हम बोलते हैं sawhorse projection. और इसी तरह से एक और है, वो है Newman projection. Newman projection में क्या होता है, मॉलिक्यूल को कार्बन कार्बन बॉन्ड की सीध में देखते हैं, जिससे क्या होता है, हमें सामने वाला कार्बन, जो कार्बन हमारी आंखों की तरफ है वो दिखाई देता है, दूसरा कार्बन, कार्बन कार्बन बॉन्ड का दूसरा कार्बन उस कार्बन के पीछे आ जाता है, हमें दिखाई नहीं देता है। तो इस तरह से जब हम मॉलिक्यूल को देखते हैं और उसे ड्रॉ करते हैं तो उसे बोलते हैं Newman projection. Newman projection में देखिए यहाँ पर हमें ये जो सामने वाला कार्बन तो हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन पीछे वाला कार्बन हमें नहीं दिखाई दे रहा, जिसे हमने एक बड़े गोले के रूप में दिखाया है यहाँ पर, और ये इसके पीछे वाले कार्बन के तीनों सब्स्टिट्यूएंट हैं, और ये जो है ये हाइड्रोजन और ये OH और ये मिथाइल ग्रुप, ये सामने वाले कार्बन के सब्स्टिट्यूएंट हैं। तो इस तरह से ये है Newman projection. अब sawhorse projection और Newman projection का यूज जनरली हम लोग कॉन्फॉर्मेशनल आइसोमेरिज्म की स्टडी में करते हैं, इसलिए इन दोनों कॉन्फॉर्मेशन के बारे में हम लोग डिटेल से लर्न करेंगे। हमारा जो टॉपिक होगा कॉन्फॉर्मेशनल आइसोमेरिज्म या फिर कॉन्फॉर्मेशनल एनालिसिस। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वो है Flying Wedge projection और Fischer projection. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले Flying Wedge projection क्या होता है, इसे हम लोग पर्सपेक्टिव वेज डैश प्रोजेक्शन भी बोलते हैं। और इस तरह के प्रोजेक्शन में तीन तरह के वेजेस होते हैं। एक है सॉलिड वेज, ये यहां पर सॉलिड वेज है। एक है ब्रोकन वेज, और ये देखिए ये ब्रोकन वेज है, और ये है सॉलिड लाइन, ये है सॉलिड लाइन। तो इस तरह से सॉलिड वेज का क्या काम है, सॉलिड वेज उस बॉन्ड को रिप्रेजेंट करती है जो प्लेन के, पेपर के प्लेन के ऊपर की तरफ आ रहा है, या फिर जिसे हम कहते हैं bond pointing towards the observer. Observer यानी कि हम, देखने वाला, व्यूअर, उसकी तरफ जो बॉन्ड आ रहा है, प्लेन के, पेपर के प्लेन से ऊपर उठा हुआ ऑब्जर्वर की तरफ जो बॉन्ड आ रहा है उसे हम सॉलिड लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। जो बॉन्ड पेपर के प्लेन के नीचे की तरफ है या फिर bond pointing away from the observer, observer से दूर जा रहा है यानी कि पेपर के प्लेन के नीचे की तरफ है, उसे हम ब्रोकन वेज से दिखाते हैं और ये यहाँ पर ब्रोकन वेज है। अब है सॉलिड लाइन। सॉलिड लाइन या कंटिन्यूअस लाइन उन बॉन्ड्स को रिप्रेजेंट करती है जो पेपर के प्लेन के प्लेन में ही है, न तो प्लेन के ऊपर है न प्लेन के नीचे है, प्लेन में ही स्थित है। उन बॉन्ड्स को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग सॉलिड लाइन का यूज लेते हैं। तो इस तरह से ये तीन तरह की लाइंस है, तीन तरह के वेजेज हैं। इन्हें हम किस तरह से यूज लेकर के मॉलिक्यूल को रिप्रेजेंट करते हैं, चलिए देखते हैं। ये देखिए आपके सामने एक मॉलिक्यूल है सी एच फोर का, इसे हम किस तरह से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये देखिए दो बॉन्ड यहाँ पर हैं, ये सॉलिड लाइन से रिप्रेजेंट हो रहे हैं। ये इस ये जो पेपर है पूरा, इस पेपर के प्लेन में ही है ये दोनों बॉन्ड। और ये जो ब्रोकन वेज वाला आपको बॉन्ड दिख रहा है जिससे हाइड्रोजन नंबर फोर अटैच है, वो पेपर के प्लेन के पीछे की तरफ है, वो देखने वाला यानी कि हम ऑब्जर्वर यानी कि हम हमसे दूर जा रहा है वो बॉन्ड। और ये जो बॉन्ड है ये हमारी तरफ आ रहा है कार्बन से, यानी कि ये पेपर के प्लेन के ऊपर की साइड है, ये टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर है। इसे हम बॉल स्टिक मॉडल की फॉर्म में इस तरह भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं जो आपके सामने है। देखिए ये जो बॉन्ड है ये और ये बॉन्ड, ये दोनों के दोनों पेपर के प्लेन में है, ये बॉन्ड पेपर के प्लेन के पीछे है, ये बॉन्ड हमारी तरफ आ रहा है। यदि हम यहाँ पर एक प्लेन बनाते हैं तो वो इस तरह से बनेगा। और ये देखिए ये एक हमने प्लेन बनाया है, उसमें ये दोनों बॉन्ड हैं, ये दोनों बॉन्ड प्लेन में ही है और ये एक बॉन्ड प्लेन के ऊपर की तरफ है आ रहा है और ये जो दूसरा बॉन्ड है ये वाला प्लेन के पीछे की तरफ है। तो इस तरह से ये बॉन्ड सॉलिड वेज से रिप्रेजेंट होगा और ये जो बॉन्ड है ये हाइड्रोजन वाला बॉन्ड ये ब्रोकन वेज से रिप्रेजेंट होगा। यदि इस मॉलिक्यूल को इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाए जिसमें पूरा जो टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर का जो स्पेस है वो फिल्ड हो एटम से, तो उसे हम स्पेस फील्ड मॉडल बोलते हैं। तो इस तरह से आपने देखा पर्सपेक्टिव ड्राइंग यानी कि Flying Wedge फॉर्मूले में किस तरह से वेज का यूज लेते हैं, जिसमें सॉलिड वेज, ब्रोकन वेज और सॉलिड लाइंस होती हैं जो जो बॉन्ड की जो सिचुएशन है, बॉन्ड की लोकेशन है उसे बताती है। सॉलिड लाइन पेपर के प्लेन में जो बॉन्ड स्थित हैं उनको, ब्रोकन वेज जो बॉन्ड देखने वाले से दूर जा रहा है अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर या फिर below the plane of the paper, उसे हम ब्रोकन लाइन से दिखाते हैं। और सॉलिड जो वेज है वो बताती है कौन सा बॉन्ड टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर है, ऑब्जर्वर की तरफ आ रहा है या फिर पेपर के प्लेन से उठा हुआ है, ऊपर उठा हुआ है। अब जो दूसरा प्रोजेक्शन है उसकी हम लोग बात करते हैं, वो है Fischer projection फॉर्मूला। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और stereochemistry सीखने के लिए लगभग लगभग जरूरी है, इसेंशियल है।
तो Fischer projection दिया था एमिल फिशर ने और इन्होंने बताया था कि किस तरह से हम three dimensional molecule को two dimensional paper पर फ्लैट स्ट्रक्चर की फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। मतलब three dimensional molecule को फ्लैट स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करके किस तरह से हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिसमें कि उसके स्टीरियोकेमिकल इंफॉर्मेशन, जो भी उसके ओरिएंटेशंस है सब्स्टिट्यूएंट्स के, ग्रुप्स के, जो भी ओरिएंटेशन है, जो भी स्टीरियोकेमिकल इंफॉर्मेशन है, वो आ, वो डिस्ट्रॉय नहीं हो, वो बनी रहती है। और इसका कहने का मतलब ये हुआ कि एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन है, जो कायरल सेंटर पर सब्स्टिट्यूएंट का एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन है, वो यहाँ पर बिगड़ता नहीं है, वो मेंटेन रहता है। तो इस तरह से Fischer projection में हम लोग three dimensional स्ट्रक्चर को फ्लैट स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करके फिर two dimensional paper पर ड्रॉ करते हैं। तो Fischer projection में एक टेट्राहेड्रल कार्बन को क्रॉस की फॉर्म में दिखाया जाता है। ये देखिए यहाँ पर ये एक सेंटर में एक कार्बन है और ये जो चारों एंड्स हैं, सिरे हैं, यहाँ पर हम चार सब्स्टिट्यूएंट रखते हैं। तो इस तरह से एक टेट्राहेड्रल कार्बन को रिप्रेजेंट किया जाता है। अब ये जो वर्टिकल दो लाइंस यहाँ पर होती है, एक वर्टिकल लाइन होती है और एक होती है हॉरिजॉन्टल लाइन। इनके मीनिंग्स क्या हैं हम अभी देखेंगे। लेकिन Fischer projection में एक बात आप नोट कर लीजिए कि जो most highly oxidised end carbon होता है, most highly oxidised end carbon, उसे हम यहाँ टॉप में रखते हैं, उसे हम रखते हैं यहाँ टॉप में, उसे C1 मानते हैं। कहने का मतलब हम सीधा सा ले सकते हैं कि IUPAC nomenclature में जिसको हम C1 देते हैं, वो जो C1 है कार्बन, वो उसे हम यहाँ टॉप में रखते हैं और फिर बाद में जो कार्बन चेन है वो हम इस तरह से रखते जाते हैं। पूरी कार्बन चेन को हम वर्टिकल लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं और ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन पे है वो दोनों जो सब्स्टिट्यूएंट जुड़े होते हैं चेन के दोनों तरफ, उन्हें हम यहाँ रखते जाते हैं। तो इस तरह से Fischer projection बनता है। ये देखिए आपके सामने Fischer projection है ग्लिसरल्डिहाइड मॉलिक्यूल का। ये मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर है। आप देखिए ये एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है जिसे हम कार्बन जिस नंबरिंग में IUPAC nomenclature की नंबरिंग में वन देते हैं। ये मोस्ट ऑक्सीडाइज्ड कार्बन हो गया यहाँ पर। ये नंबर टू कार्बन है जिसे एक हाइड्रोक्सी ग्रुप अटैच है और दूसरा एक हाइड्रोजन ग्रुप अटैच है। ये नंबर थ्री कार्बन है। तो अब आप देखिए इसे हम लोग कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए, ये जो पूरी वर्टिकल लाइन है ये कार्बन चेन को रिप्रेजेंट कर रही है। कार्बन वन टू थ्री, कार्बन वन ये फंक्शनल ग्रुप है एल्डिहाइड, टू कार्बन यहाँ है जो कि एक टेट्राहेड्रल कार्बन है और ये थ्री कार्बन है जिस पे C H two O H group जुड़ा हुआ है। तो और जो सेकंड कार्बन पे ये दोनों सब्स्टिट्यूएंट है, हाइड्रोक्सी ग्रुप और हाइड्रोजन ग्रुप, वो यहाँ पर इस तरह से ये जुड़े हुए हैं। तो इस तरह से आपने देखा किस तरह से ये जो three dimensional स्ट्रक्चर है इसे फ्लैट स्ट्रक्चर की फॉर्म में पेपर पर किस तरह से रिप्रेजेंट किया गया है। ये एक तरह से एग्जाम्पल है Fischer projection का कि किस तरह से थ्री डी स्ट्रक्चर को टू डी स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करते हैं और बिना उसके स्टीरियोकेमिकल इंफॉर्मेशन को डिस्ट्रॉय किए हुए। <clears throat> अब हम समझते हैं कि Fischer projection में वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइंस के मीनिंग क्या है। देखिए वर्टिकल लाइंस क्या बताती है, bonds going below the page, page के नीचे की तरफ जो बॉन्ड जा रहे हैं उन्हें हम बोल रहे हैं, उन्हें हम वर्टिकल लाइन से दिखाते हैं। इसे हम इस तरह से भी बोल सकते हैं, bonds pointing away from observer, observer से दूर जो बॉन्ड जा रहे हैं या फिर पेपर के प्लेन के नीचे की तरफ जो बॉन्ड जा रहे हैं, पीछे की तरफ जो बॉन्ड जा रहे हैं, उन्हें हम वर्टिकल लाइन से दिखाते हैं। ये देखिए ये वर्टिकल लाइन है ये, और अभी हमने वेज डैश में देखा है कि जो बॉन्ड पेपर के प्लेन के नीचे की तरफ जा रहे हों या फिर अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर जा रहे हों उन्हें हम ब्रोकन वेज से दिखाते हैं। तो ये जो वर्टिकल लाइन है इस पर जो दोनों बॉन्ड है उसे हम इस तरह से ब्रोकन वेज से दिखा सकते हैं। ये बॉन्ड्स दोनों के दोनों पेपर के प्लेन के नीचे की तरफ जा रहे हैं, अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर है। तो वर्टिकल लाइन से क्या समझा आपने, वर्टिकल लाइन उन बॉन्ड्स को रिप्रेजेंट करती है जो अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर हो या फिर वो bond below the plane of the paper, paper के प्लेन के नीचे की तरफ हो। अब देखते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन। हॉरिजॉन्टल लाइन उन बॉन्ड्स को रिप्रेजेंट करती है जो पॉइंटिंग टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर, मतलब ऑब्जर्वर की तरफ जो बॉन्ड आ रहे हो या फिर पेपर के प्लेन से ऊपर उठे हुए हो और देखने वाले की तरफ जो बॉन्ड आ रहे हो उसे हम बोलते हैं पॉइंटिंग टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर. अब हॉरिजॉन्टल लाइन का एग्जांपल यहां से लेते हैं। इस स्ट्रक्चर में देखिए ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो ये जो दोनों बॉन्ड हैं इस सेंट्रल कार्बन के दोनों तरफ के जो बॉन्ड हैं ये एक्चुअल में देखने वाले की तरफ आ रहे हैं और पेपर के प्लेन से ऊपर उठे हुए हैं। ये देखिए, ये देखिए हमने इसे रिप्रेजेंट किया है सॉलिड वेज से, और सॉलिड वेज को हमने अभी सीखा है सॉलिड वेज से कौन से बॉन्ड रिप्रेजेंट करते हैं, जो पेपर के प्लेन के ऊपर उठे हुए हों और देखने वाले की तरफ आ रहे हों टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर. तो इस तरह से आपने देखा कि इस three dimensional स्ट्रक्चर में आप देख सकते हैं पेपर के प्लेन में क्या है। पेपर के प्लेन में सिर्फ ये जो कार्बन एटम है यह पेपर के प्लेन में है, इसके अलावा ये जो चारों बॉन्ड हैं ये कोई भी पेपर के प्लेन में नहीं है। वर्टिकल लाइन पर जो दोनों बॉन्ड हैं वो पेपर के नीचे हैं और ये जो दोनों बॉन्ड हैं ये पेपर से उठे हुए हैं, देखने वाले की तरफ आ रहे हैं, पॉइंटिंग टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर. तो इस तरह से ये जो Fischer projection है उसका three dimensional स्ट्रक्चर इस तरह का होता है और इस तरह से हम सीख सकते हैं कि वर्टिकल लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइंस के मीनिंग क्या होते हैं, वो किस तरह के बॉन्ड्स को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से Fischer projection का three dimensional स्ट्रक्चर किस तरह का होता है। <clears throat> अब हम Fischer projection की एक इंपॉर्टेंट बात और डिस्कस करते हैं। Fischer projection हमेशा एक्लिप्स्ड कॉन्फॉर्मेशन को ही रिप्रेजेंट करते हैं। एक्लिप्स्ड कॉन्फॉर्मेशन क्या होता है ये हम अभी देखेंगे। और Fischer projection can not tell anything about the preferred conformation of molecule. Fischer projection कभी ये नहीं बताते कि मॉलिक्यूल कौन से कॉन्फॉर्मेशन में स्टेबल होगा। Fischer projection ये कभी नहीं इंडिकेट करते कि कौन सा Fischer projection स्टेबल है, कौन सा Fischer projection स्टेबल नहीं है, ये हम नहीं निकाल सकते। और Fischer projection में जो स्ट्रक्चर होती है वो हमेशा मॉलिक्यूल के एक्लिप्स्ड कॉन्फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करती है। इसका मतलब ये हुआ कि एक्लिप्स्ड कॉन्फॉर्मेशन का मतलब ये हुआ कि ये जो बॉन्ड है, इस ये जो वर्टिकल लाइन के दोनों तरफ के जो बॉन्ड है, ये वर्टिकल लाइन है और ये एक तरफ के दोनों बॉन्ड है, ये, ये बॉन्ड और सी सब्स्टिट्यूएंट वाला ये बॉन्ड और ये बॉन्ड, ये दोनों बॉन्ड एक ही सीध में होते हैं। ये देखिए दोनों बॉन्ड प्लेन के ऊपर की तरफ आ रहे हैं, दोनों एक सीध में हैं। और इसी तरह से ये जो बॉन्ड है ये भी एक सीध में ही है। अब Fischer projection में हम ये तो सीख ही चुके हैं कि जो हॉरिजॉन्टल लाइन पे होता है वो सॉलिड लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं, सॉलिड वेज से, और वो पॉइंटिंग टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर होते हैं, वो प्लेन के ऊपर की तरफ आए हुए होते हैं। तो ये देखिए ये प्लेन के ऊपर की तरफ आए हुए हैं, ये भी प्लेन के ऊपर की तरफ आए हुए हैं और ये बॉन्ड एक दूसरे के सीध में है। तो इस तरह से ये एक्लिप्स्ड कॉन्फॉर्मेशन है। और आप ये भी देख सकते हैं ये जो बॉन्ड है वर्टिकल लाइन का और ये जो बॉन्ड है वर्टिकल लाइन का, ये पॉइंटिंग अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर है, ऑब्जर्वर से दूर जा रहे हैं, paper के प्लेन के नीचे की तरफ है। ये देखिए ये भी ब्रोकन वेज से रिप्रेजेंट है और ये भी ब्रोकन वेज से रिप्रेजेंट है। तो इस तरह से ये जो कॉन्फॉर्मेशन है ये एक्लिप्स्ड कॉन्फॉर्मेशन है। एक्लिप्स्ड कॉन्फॉर्मेशन का मतलब ये हुआ कि इस ये जो सॉलिड लाइन है जो कि paper के प्लेन में है, इसके दोनों तरफ के बॉन्ड, दोनों तरफ के बॉन्ड एक दूसरे की सीध में है। ये देखिए ये दोनों बॉन्ड सीध में है, ये दोनों बॉन्ड सीध में है और वर्टिकल एंड्स पे जो बॉन्ड है वो भी एक दूसरे की सीध में है। यदि ये नीचे है तो ये भी नीचे ही है, नीचे की तरफ ही देख रहा है। तो इस तरह से ये है एक्लिप्स कॉन्फॉर्मेशन। और ज्यादा एक्लिप्स कॉन्फॉर्मेशन की इंफॉर्मेशन हम लोग कॉन्फॉर्मेशनल एनालिसिस का जो वीडियो होगा उसमें डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर हमने वर्टिकल लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन और Fischer projection eclipse conformation को ही रिप्रेजेंट करता है। आप इसे याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे लिए। और Fischer projection में कभी भी Fischer projection मॉलिक्यूल के प्रीफर्ड कॉन्फॉर्मेशन या फिर कौन सा कॉन्फॉर्मेशन स्टेबल होगा इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन Fischer projection can be used for two or more chiral centres. एक से ज्यादा यदि कायरल सेंटर हो उनके लिए भी हम Fischer projection को यूज ले सकते हैं। ये देखिए, ये three dimensional स्ट्रक्चर है डी ग्लूकोज मॉलिक्यूल की और ये इसका Fischer projection है। Fischer projection में हम देखो करते कुछ नहीं है, इस तरह का स्ट्रक्चर बनाते हैं एक्लिप्स्ड, और ये जो बॉन्ड है जो प्लेन के paper के प्लेन के ऊपर आ रहे हैं, ये और ये और ये जो बॉन्ड है दोनों जो paper के प्लेन के नीचे जा रहे हैं, इन्हें हम प्लेन में ले आते हैं। मतलब इनको तो हम आ, पकड़ करके ये मान लेते हैं ऊपर उठाते हैं और प्लेन में लाते हैं, इनको पकड़ करके हम नीचे की तरफ प्रेस कर देते हैं तो ये प्लेन में हो जाता है और स्ट्रक्चर फ्लैट स्ट्रक्चर बन जाती है, जिसे हम कहते हैं Fischer projection. तो इस तरह से हम देखते हैं कि Fischer projection में एक से ज्यादा कायरल सेंटर हो उन्हें भी रिप्रेजेंट किया जा सकता है। स्टूडेंट्स, अब Fischer projection से रिलेटेड हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं और वो है allowed motions for Fischer projection. यानी कि Fischer projection से जब हम लोग डील करते हैं तो हमें पता होना चाहिए हमें हम कौन से मोशंस अप्लाई कर सकते हैं और कौन से मोशन अप्लाई नहीं कर सकते। मतलब कितने डिग्री एंगल से रोटेट कर सकते हैं, कितने डिग्री एंगल से रोटेट नहीं कर सकते। यदि हमें सेम कॉन्फ़िगरेशन जनरेट करना है तो कितने डिग्री से रोटेट करना है ये हमें पता होना चाहिए। यदि हमें एनांशियोमर जनरेट करना है उसे फिशर, Fischer projection का, तब कितने डिग्री से रोटेट करना चाहिए ये हमें पता होना चाहिए। तो allowed और not allowed जो मोशंस हैं, ऑपरेशंस हैं, वो हमें Fischer projection में पता होने चाहिए। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, Fischer projection को रोटेट करते हुए कभी भी आपको स्ट्रक्चर को paper के प्लेन से ऊपर नहीं उठाना है, उसको प्लेन में रह करके ही रोटेट करना है। यदि आपने इसको प्लेन से ऊपर उठा दिया, प्लेन से उठा करके रोटेट कर दिया, तो आप, तो वो जो स्ट्रक्चर बनेगी वो उसका Fischer projection नहीं होगा, वो उसका एनांशियोमर होगा। इसको हम अभी देखेंगे इस पॉइंट को। तो सबसे पहला है यहाँ पर 180 रोटेशन। यदि किसी Fischer projection को 180 डिग्री एंगल से रोटेट करते हैं paper के प्लेन में ही, तो वह जो स्ट्रक्चर, नई जो स्ट्रक्चर जनरेट होती है वह सेम होती है Fischer projection की और सेम कॉन्फ़िगरेशन होता है, इसलिए इस तरह का रोटेशन Fischer projection में allowed है। ये allowed रोटेशन है क्योंकि यहाँ पर सेम कॉन्फ़िगरेशन जनरेट होता है। याद रखिएगा एंगल 180 और कंडीशन इसके साथ क्या जुड़ी हुई है, paper के प्लेन में रह करके ही हमें रोटेट करना है। आप यहाँ देख सकते हैं इस मॉलिक्यूल को हम 180 से रोटेट करेंगे तो ये जो ग्रुप है ये 180 से रोटेट करने पर यहाँ आ जाएगा और ये जो ग्रुप है ये 180 से रोटेट करते ही यहाँ आ जाएगा। ये देखिए ऊपर हो गया मिथाइल और नीचे कार्बोक्सिलिक ग्रुप हो गया और OH और H की पोजीशन यहाँ पर ऑटोमेटिकली चेंज हो गई रोटेट करने से। तो ये सेम कॉन्फ़िगरेशन है, 180 से रोटेट करने पर ये allowed है। यदि 180 से रोटेट करते हैं हम आउट ऑफ द प्लेन, तो फिर वो जो कॉन्फ़िगरेशन जनरेट होगा वो सेम कॉन्फ़िगरेशन जनरेट नहीं होगा, वो उसका ऑपोजिट कॉन्फ़िगरेशन होगा और वो एक एनांशियोमर होगा। इसलिए यह जो रोटेशन है, कौन सा rotation? Rotation by 180 degree out of the plane of the paper. Plane के ऊपर उठ करके यदि रोटेट करते हैं, प्लेन के बाहर जाके रोटेट करते हैं तो वो allowed नहीं है, क्योंकि वो सेम कॉन्फ़िगरेशन जनरेट नहीं करता, वो एनांशियोमर जनरेट करता है। आउट ऑफ द प्लेन जो रोटेशन है उसके लिए मैं आपको बता दूं, ये तो हमने रोटेशन किया प्लेन से। यहाँ यदि हम लोग मान लेते हैं एक इस paper में एक पेंसिल लगाते हैं और इसको रोटेट करते हैं तो उसे हम बोलेंगे प्लेन में ही रोटेट। यदि हम इस COH molecule को प्लेन से उठा करके यहाँ हम एक एक्सिस लगाते हैं, यहाँ एक्सिस लगा करके इस एक्सिस के रेस्पेक्ट में यदि हम 180 डिग्री से रोटेट करते हैं, मतलब इसको ऊपर उठा करके यहाँ और ये CH3 इस प्लेन के नीचे से होता हुआ वहां चला जाए, तो स्ट्रक्चर तो दिखने में आपको वैसे ही दिखेगी, लेकिन वो जो होगा वो एनांशियोमर होगा, वो इसके सिमिलर नहीं होगा, क्योंकि three dimensional जो इंफॉर्मेशन है, three dimensional ओरिएंटेशन है सब्स्टिट्यूएंट का, वो यहाँ पर चेंज हो गया। तो इसलिए Fischer projection में कभी भी out of the plane of the paper rotation नहीं करते। अगला जो रोटेशन है वो है 90 डिग्री रोटेशन। आपको कभी नहीं करना है, ये तभी करना है जब आपको एनांशियोमर चाहिए। Fischer projection में ये allowed नहीं है, क्योंकि 90 डिग्री रोटेशन देखिए 90 डिग्री रोटेट करेंगे तो ये जो OH है ये यहाँ CH3 की जगह आ जाएगा, CH3 इसकी जगह आ जाएगा, H यहाँ चला जाएगा और ये COOH यहाँ आ जाएगा। ये देखिए ये 90 डिग्री से रोटेट करने पर ये स्ट्रक्चर बन गई है। अब 90 डिग्री से रोटेट करने पर आप देखिए यहाँ जो बॉन्ड है ये ध्यान में लाइए, कौन सा वेज है ये, ये सॉलिड वेज है। तो सॉलिड वेज जो है वो OH ग्रुप यहाँ पर सॉलिड वेज में है, लेकिन यहाँ पर OH ग्रुप कौन सी वेज में आ गया, यहाँ पर OH ग्रुप आ गया ब्रोकन वेज में। तो इसलिए यहाँ पर स्टीरियोकेमिकल इंफॉर्मेशन चेंज हो गई। तो जब भी आप 90 डिग्री से रोटेट करेंगे किसी भी Fischer projection को तो स्टीरियोकेमिकल इंफॉर्मेशन चेंज हो जाएगी, इसलिए यह रोटेशन allowed नहीं है। यह एनांशियोमर जनरेट करता है, सेम कॉन्फ़िगरेशन जनरेट नहीं करता।
अगला है, यदि हम एक किसी भी ग्रुप को Fischer projection में होल्ड कर लें और बाकी थ्री को हम रोटेट कर दें, जैसे कि हमने यहाँ पर ये जो सी डबल ओ एच है इसको हमने पकड़ लिया, इसको हमने होल्ड कर दिया और बाकी थ्री को हमने रोटेट कर दिया। ये देखिए ओ एच की पोजीशन यहाँ आ गई, ये यहाँ आ गया और ये यहाँ आ गया। तो इस तरह से जो जनरेट होगा वो सेम कॉन्फ़िगरेशन जनरेट होगा, इसलिए यह मोशन allowed है। वापस ध्यान से सुन लीजिए, एक ग्रुप कोई भी हमें होल्ड करना है, उसको पकड़ के रखना है और बाकी तीन को क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन करना है। जो भी कॉन्फ़िगरेशन जनरेट होगा वो allowed कॉन्फ़िगरेशन होगा, वो सेम कॉन्फ़िगरेशन होगा, तो ये allowed मोशन है। अगला है वन और any odd number of interchanges of the groups generate the opposite configuration, इसलिए यह allowed नहीं है। ध्यान में ध्यान दीजिए, वन और any odd number of interchanges, या तो आप एक इंटरचेंज करें या एनी ओड नंबर यानी कि तीन इंटरचेंज, पांच इंटरचेंज, सात इंटरचेंज ये आप करते हैं तो हमेशा ही वो जो कॉन्फ़िगरेशन जनरेट होगा वो सेम कॉन्फ़िगरेशन नहीं होगा। इसलिए यह जो मोशन है, यह ऑपरेशन है इंटर, इंटरचेंज का, वो allowed नहीं है। जैसे हम यहाँ पर वन इंटरचेंज करते हैं, वन इंटरचेंज से मतलब ये हुआ कि हम इस OH को यहाँ ले आते हैं और इस H को हम यहाँ ले जाते हैं, इस H को हम ले गए यहाँ, ये देखिए ये हो गया। हमने यहाँ लिखा है इंटरचेंज OH एंड H, तो ये H और OH इंटरचेंज हो गया, इनकी सिचुएशन बदल गई। अब आप देखिए यहाँ क्या हुआ, यहाँ पर जो OH है वो सॉलिड वेज से है, एक्चुअल में तो सॉलिड वेज से है, ये तो हमने इसको रिप्रेजेंट किया है फ्लैट paper पर, और यहाँ OH कौन सी वेज पे आ गया, वर्टिकल पे आ गया, तो ये स्टीरियोकेमिकल इंफॉर्मेशन तो रिवर्ट हो गई, बदल गई स्टीरियोकेमिकल इंफॉर्मेशन, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए इस तरह के जो चेंजेस हैं, वन इंटरचेंज या कोई भी ओड नंबर इंटरचेंज, वो allowed नहीं है, क्योंकि ये ऑपोजिट कॉन्फ़िगरेशन जनरेट करते हैं, सेम कॉन्फ़िगरेशन जनरेट नहीं करते। अगला रूल काफी इंपॉर्टेंट है, two or any even number of interchanges generate same configuration hence allowed. यानी कि या तो दो इंटरचेंज करें या कोई भी इवन नंबर ऑफ इंटरचेंज करें तो उससे सेम कॉन्फ़िगरेशन क्रिएट होगा और वो मोशन allowed होगा। जैसे हम यहाँ देखते हैं, सबसे पहला एक नंबर एक्सचेंज लगाते हैं, जिसमें हमने किसको एक्सचेंज किया, आप यहाँ देख सकते हैं ये सी एच थ्री है और ये H है, इनको हमने आपस में एक्सचेंज कर दिया है, ये हमारा पहला एक्सचेंज है। और दूसरे एक्सचेंज में हमने क्या किया, तो पहले एक्सचेंज के बाद ये स्ट्रक्चर आ गई और दूसरे एक्सचेंज में हमने इस ग्रुप को C H two O H group के साथ एक्सचेंज कर दिया तो स्ट्रक्चर आ गई ये। तो इस तरह से आप देख रहे हैं, यदि स्टीरियोकेमिकल इंफॉर्मेशन आप देखिए यहाँ पर जो H है, यहाँ पर जो H है वो सॉलिड लाइन पे है, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लाइन पे है, और यहाँ जो H है वो वर्टिकल लाइन पे। तो आपको लग ये रहा होगा कि ये स्टीरियोकेमिकल इंफॉर्मेशन बदल गई है, लेकिन ऐसा नहीं है। एक्चुअल में स्टीरियोकेमिकल इंफॉर्मेशन बदल बदलती है और यदि वो आमने सामने वाले दोनों बॉन्ड्स की एक साथ ऑपोजिट होती है तो वो जो कॉन्फ़िगरेशन जनरेट होगा वो सेम ही होगा। आप यहाँ देखिए, ये जो सी एच थ्री है और C H two O H है, ये यहाँ पर वर्टिकल लाइन पे है लेकिन यहाँ हॉरिजॉन्टल लाइन पे आ गए। और ये जो ग्रुप है C H C H three two two और ये हाइड्रोजन, ये जो दोनों ग्रुप हैं ये हॉरिजॉन्टल लाइन पे है लेकिन यहाँ पर ये वर्टिकल लाइन पे आ गए दोनों। तो यदि दोनों ग्रुप की पोजीशन चेंज होती है, आमने सामने वाले दोनों ग्रुप की पोजीशन चेंज होती है, तब वह कॉन्फ़िगरेशन सेम ही होता है, वह ऑपोजिट कॉन्फ़िगरेशन नहीं होता है। इसलिए दो इंटरचेंज या कोई भी इवन नंबर ऑफ इंटरचेंज, दो चार छह आठ इंटरचेंज हम कराते हैं तो वो हमेशा ही allowed होते हैं, वो हमेशा ही सेम कॉन्फ़िगरेशन जनरेट करते हैं। अब हम बात करने वाले हैं काफी इंपॉर्टेंट ट्रिक्स की, जिसमें हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम पर्सपेक्टिव फॉर्मूला को Fischer projection में कन्वर्ट करते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं आ, ये हमारे पास एक लैक्टिक एसिड का फॉर्मूला है जो कि एक पर्सपेक्टिव फॉर्मूला है। इसे हम Fischer projection में किस तरह से कन्वर्ट करते हैं, तो इसे हम सबसे पहले इस तरह की स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करते हैं जिसमें दोनों vertical groups pointing away from observer हों और दोनों जो हॉरिजॉन्टल ग्रुप्स हैं वो पॉइंटिंग टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर हो। इस तरह की स्ट्रक्चर में इसे हम कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कार्बन चैन कौन सी होगी। कार्बन चैन होगी हमारी ये ये कार्बन चैन होगी और इसमें नंबर वन कार्बन कौन सा होगा, ये जो ग्रुप है ये नंबर वन कार्बन होगा, इसे हम नंबर वन पोजीशन पे रखेंगे। तो हम ये जो पूरी स्ट्रक्चर है इसे हम इस तरह से रोटेट करेंगे कि या तो ये नम, ये नंबर वन पे चला जाए और इसके आ, सामने ये जो दोनों ग्रुप हैं ये वर्टिकल लाइन पे रहें और ये रहें हॉरिजॉन्टल लाइन पे, और हॉरिजॉन्टल लाइन वाले ग्रुप देखने वाले की तरफ आने चाहिए या फिर सॉलिड वेज से जिनको रिप्रेजेंट करते हैं इस इस सिचुएशन में ये आने चाहिए। तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसके लिए सबसे पहले हम इस सी एच थ्री ग्रुप को होल्ड करेंगे और बाकी मॉलिक्यूल को हम लोग 90 डिग्री से रोटेट कर देंगे। 90 डिग्री से रोटेट करते ही ये जो मॉलिक्यूल है ये प्लेन के पीछे चला जाएगा और ये OH है ये इधर आ जाएगा और ये H भी बाहर की तरफ निकल करके इस तरह से ये सामने आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, मॉलिक्यूल को इस तरह से रोटेट करेंगे कि ये जो दोनों ग्रुप हैं ये देखने वाले की तरफ ऊपर आ जाएंगे और ये ग्रुप C H two O H और सी एच थ्री ये प्लेन के पीछे की तरफ चले जाएंगे। ये देखिए इस तरह से ये दोनों हो गए और इस तरह से ये दोनों ग्रुप देखने वाले की तरफ आ गए। अब यहां पर जो स्ट्रक्चर है ये देखिए, वो जो स्ट्रक्चर हमें मिली थी वो ये स्ट्रक्चर है। अब इसमें इसे हम बहुत इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, इस स्ट्रक्चर में ये जो बॉन्ड हैं जो हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे और वर्टिकल पोजीशन पे है, इन्हें हम प्लेन के paper के प्लेन में ले आएंगे। कैसे ले आएंगे, इन दोनों हॉरिजॉन्टल में जो स्ट्रक्चर हैं जो ऊपर की तरफ आ रहा, आ रहे हैं जो बॉन्ड, इन्हें हम प्रेस करके प्लेन के paper में लगा देंगे। ये देखिए ये दोनों को हमने प्रेस कर दिया, अब ये दोनों प्लेन के paper में आ गए। ये जो दोनों बॉन्ड हैं जो पीछे की तरफ जा रहे हैं, इन्हें हम नीचे से पकड़ करके ऊपर प्लेन में ले आएंगे। तो इस तरह से ये देखिए ये भी दोनों paper के प्लेन में आ गए। अब चारों के चारों बॉन्ड paper के प्लेन में है और आ, ये वर्टिकल लाइन है और ये हॉरिजॉन्टल लाइन है। तो इस तरह से ये स्ट्रक्चर हो गई। और लास्ट में हमें क्या करना होगा, लास्ट में हम जो इसका जो नंबर वन पोजीशन का है इसे हम रिवर्ट कर देंगे। तो इस तरह से हमें ये स्ट्रक्चर मिलेगी जिसमें नंबर वन पोजीशन पे C double O H functional group होगा। और इसे हम इस जो एक शॉर्ट मेथड है इससे भी हम लोग ले सकते हैं। देखिए इसे हम इस मॉलिक्यूल को जो पर्सपेक्टिव फॉर्मूला है इस मॉलिक्यूल को हम इस तरह से रोटेट करेंगे कि ये सी एच थ्री नीचे और ये सी ये भी नीचे चला जाए, ये देखिए, और ये दोनों जो बॉन्ड हैं ये ऊपर आ जाए। अब इस सिचुएशन में ये जो दोनों बॉन्ड हैं ब्लू वाले आपको दिख रहे हैं, ये बॉन्ड बिलो the page हैं, पेज के नीचे हैं, और ये जो बॉन्ड हैं ये आउट ऑफ the page हैं, पेज के ऊपर हैं, पेज के बाहर हैं। तो इस तरह से, और यदि हम फिर फ्लैट कर देंगे इस स्ट्रक्चर को, इनको प्रेस कर देंगे तो ये प्लेन में चले जाएंगे, इनको पकड़ करके ऊपर ले आएंगे, ये नीचे की तरफ जा रहे हैं तो ये भी प्लेन के paper के प्लेन में आ जाएंगे और इस तरह से ये एक Fischer projection बन जाएगा। तो इस तरह से आपने देखा किस तरह से पर्सपेक्टिव जो फॉर्मूला है उसमें जो बॉन्ड्स होते हैं जो अवे फ्रॉम the observer है और टुवर्ड्स the observer है, उनको हम किस तरह से फ्लैट स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करते हैं और Fischer projection बनाते हैं। अब यहाँ पर Fischer projection से रिलेटेड मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूं, इस वीडियो को देखिए और आपको समझ में आ जाएगा किस तरह से एक three dimensional molecule Fischer three dimensional molecule को Fischer projection में कन्वर्ट करते हैं।
ये देखिए हमारे पास ये एक three dimensional, आ, ब्यूटेन का मान सकते हैं हम, यहाँ पर ये एक, आ, मॉलिक्यूल है जो रोटेट हो रहा है। एक्चुअल स्ट्रक्चर इसकी इस तरह से होती है। देखिए जो दोनों हाइड्रोजन है वो, आ, देखने वाले की तरफ आ रहे हैं और अब देखिए ये स्ट्रक्चर आपके सामने है। दोनों हाइड्रोजन, हर कार्बन एटम के जो दोनों हाइड्रोजन हॉरिजॉन्टल लाइन पे वो हमारी तरफ आ रहे हैं और दोनों बॉन्ड है वर्टिकल बॉन्ड, ये पीछे की तरफ जा रहे हैं और इसकी जो छाया पड़ती है, ये देखिए ये छाया है, इसकी जो चपटी स्ट्रक्चर है ये इसका Fischer projection है। मतलब हम इस बॉन्ड को और इस बॉन्ड को फ्लैट कर देंगे, प्रेस कर देंगे तो ये प्लेन के पे, पेपर के प्लेन में आ जाएगा। ये जो बॉन्ड हल्का सा नीचे की तरफ गया हुआ है इसे उठा करके हम ऊपर लाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। आप learning chemistry with SK Verma पर बने रहिए। stereochemistry के ढेर सारे वीडियो पहले भी मैं डाल चुका हूं और भी हम लोग काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने वाले हैं जिनमें हम लोग एनिमेशंस का यूज़ करने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियोस को दूसरे स्टूडेंट्स तक शेयर कीजिए और वीडियोस में कुछ भी अच्छा लगता है, बुरा लगता है, इंप्रूवमेंट की गुंजाइश है, उस पर कमेंट कीजिए। Thank you, thank you very much.